आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal जी अब तक ये दलील देते आ रहे थे कि कोई सबूत ही नहीं है जी, ये फर्जी सम्मन है जी, हमारे खिलाफ कोई सबूत ही नहीं है। ED ने आज 28 पेज के सबूत पेश किए हैं और ये सबूत देखने के बाद जो ED ने 10 दिन का रिमांड मांगा था, आज अदालत मजबूर हो गई है Arvind Kejriwal जी का 7 दिन का रिमांड देने के लिए। अब बहुत स्पष्ट है ED का रिमांड 7 दिन का क्यों दिया गया, क्योंकि कोर्ट समझती है कि जो इतने पुख्ता सबूत सामने हैं इन सब में इन्वेस्टिगेट होना बहुत जरूरी है और ये सच्चाई आनी बहुत जरूरी है कि किस तरह से घोटाला हुआ, किस किस ने कितने कितने पैसे इसमें बनाए, 338 करोड़ रुपए की जो मनी ट्रेल है वो पैसा कहाँ कहाँ गया, किस तरह के गोवा चुनाव के अंदर जो 100 करोड़ से ज़्यादा खर्च किया गया वो किस किस के हाथों में पैसा गया, और जो Arvind Kejriwal जी ने 25 करोड़ रुपया कभी दिल्ली से, कभी 10 करोड़ रुपया यहाँ से, कभी 5 करोड़ रुपया वहाँ से, और ख़ास तौर पर जो साउथ लॉबी और जो के कविता जी का साथ देकर लॉबी आई थी, उन लोगों की जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई, उन लोगों से जो बातचीत हुई और उन लोगों से जो पैसे का लेन देन का हिसाब हुआ, वो सारी चीजें आज माननीय कोर्ट के सामने रखी गई हैं। मैं हैरान हूं, आम आदमी पार्टी आज तक कहती रही सबूत ही नहीं है, सबूत नहीं है, तो कोर्ट में क्या खाली कागज रखे गए? क्या आपको लगता है जज साहब के सामने एक खाली कागज रख दी गई, क्या जी जी को मान लीजिए सबूत, बिना कागजों के ही कोर्ट में कार्रवाई होती रही और 7 दिन का रिमांड भी मिल गया। आज स्पष्ट हो गया है Arvind Kejriwal इस देश के सबसे भ्रष्ट और करप्ट मुख्यमंत्री हैं और भ्रष्ट और करप्शन के कारण ही उनको जेल जाना पड़ा। और मैं आज फिर से कह दूं, लालू प्रसाद यादव के बाद सबसे ज्यादा लंबे समय रहने वाले जेल में Arvind Kejriwal होंगे।